तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर हमारे पास पावर अप्लाइड जो है पावर अप्लाइड वे पार्टिकल वहरीज फंक्सण अफ टाइम तो वैरियेबल पावर यहाँ दिया हुआ है वेर्टी फांड देखोंगे जो 2-4 सेकेंड मतलब 2-4 सेकेंड में काइनेटिक इनर्जी में कितना चेंज आए तो पावर इसकोल क्या होता है रेट आप डूइंग वर डीटी और अगर तुम देखो कि जो डी ओवर डीटी है वरग डन जो और जीजिए के बराबर आजाएगा कि अचेंज इन गाइनेटिक अनर्जी को मैं इस निमोट कर देता हुँ तो यहां से जो पावर पी ती डीटी डीटी अजाएगा गया और अच्छा लगेगा तो यहां से Greet तो देखोगे basically, यहाँ से तुम देखोगे, फये dt उधर चला गया था तो यहाँ था को बड़े अराम से सकते हो, दी और काइनेटिक एनरजी यह फ़री चेंज, है अब यहाँ से जो डी और काइनेटीक energy में जो change आएगा, यहां से kinetic energy, वो तो हमें चाहिए ही चाहिए और यहां से power की value डाल देता हूँ, तो 4T की power Q, minus 5T और plus 2 और यहां से dt, अब दोनों side proper limit लगा के integrate कर दोगे, तो जब समय 2 था, तो kinetic energy की value थी, वो E1 ले लेता हूँ, kinetic energy E1, जब time 4 second हुआ, तो kinetic energy जो आजाएगा, वो आजाएगा E2, क्योंकि हमें change चाहिए, तो इधर जो बचेगा, वो kinetic energy delta के, समझे ज़े ज़े ना, ऐसे इधर जो बचेगा, delta kinetic energy of 2, minus kinetic energy 1, इधर बचेगा, और इधर बचेगा, जब इसको integrate करोगे, तो यह जाएगा, 4 और T की power 4, और divided by 4, minus 5, T square divided by 2, प्लस यहां से 2 T, और यहां सब पे limit चड़ेगा, 2 से 4 तक, तो जब इसको पूरा further solve करो, ठीकना, चलो इसको solve करी देते हैं, तो इधर बचेगा changing kinetic energy, और इधर यह 4, 4 इसे कट गया, और limit 4 डालो, यहां से, तो 4 का अगर, यहां से 4 को 4 times multiply करोगे, तो 256 आएगा, और minus 5 by 2 और यहां 16 आजाएगा, और यहां से आजाएगा 8, 4 limit डाले, अब 2 limit डालोगे, तो minus sign लगाओ, और 2 के 4 times multiply करोगे, तो यहां जाएगा 16, और यह minus यहां से 2 को multiply करोगे यहां से तो 5 by 2 तो था ही और यह 2 का 8 आ जाएगा ठीक ना 2 का यहां square जो है यहां से 2 का जो square देखोगे यहां से तो यह 2 का square यहां से यहां 4 आ जाएगा और यहां plus यह again यहां से तुम अगर यहां से देखोगे तो यहां से 4 आ जाएगा दुबारा ठीक है तो यहां से 5 बाइ 2 और 2 यहां तो फर्दर इसको solve गए तो 256 और यहां से 8 तो माइनस यहां से 40 आ जाएगा और प्लस यहां से 8 बचा और यहां से माइनस साइन तो था ही और 16 और यहां से 2 टाइमस कट गया तो यहां माइनस 10 प्लस 4 ठीक ना तो कुल मिला कि अगर इसको solve गए तो 256 और 256 यहां से इसको solve करोगे इसको फर्दर अगर solve करें तो देखो 256 यहां से और यह माइनस प्लस एट माइनस सिक्स्टेन प्लस टेन माइनस पूर इसको पूरा जब सॉल्व करोगे तो यह सॉल्व करके देख लिए ना दो सो चौधर जूल यहां से आ रहा है तो चेंज इन काइनेटिक इनर्जी जो तुम देख लेगे हैं बच्चों यहां से दो सो चौधर जूल मतलब जो है सी ऑप्सन सही हो जाता है थैंक यू बबाए टिक केर